हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर चानल लेट्स नचेर आर माइंड्स आज मैं एक ऐसे आयरवेदिक और शदिये प्लांट के बारे में बात करूंगी जिसके बारे में जिसका नाम आपने सुना होगा लेकिन देखते हैं कि आप उसे पैचान पाते हैं संदिय पैचाना आपने यह पापाया नहीं है पपीता नहीं है सोचे चली एक और क्लू देती हूं में आपको यह इसका फ्रूट है इसके पॉसे तो आप पैचाना अरे बहुत इजी है यह तो केस्टर ऑईल जिससे बनता है वो प्लांट है इस प्लांट से केस्टर ऑईल बनता है यह केस्टर प्लांट है यह एक ऑईल प्लांट है जिससे तेल बनता है जो तेल बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा फायदे मंद होता है चलिए इसके फायदे बताने से पहले मैं आपसे कि बहुत ही गलोई स्किन चाहिए यहां भी सब के हाथ खड़े होंगे किस-किस को वेट लॉस करना है और शाहर यहां भी सब के हाथ खड़े होंगे क्योंकि वेट गेन आज का एक में प्रॉब्लम बना हुआ है और इसके साथ-साथ और भी धेरों ऐसे गुन्द जो हमें वो जब सूक जाते हैं ड्राइए हो जाते हैं उसका बीज निकलता है और उस बीज से एक ओईल निकलता है जो ये सारे बैनिफिट्स देता है जिनकी मैंने बात की घने काले बाल खुबसूरत स्किन जिसकी इलास्टिसिटी बरकरार रहे जिसके ओपर रिंकल्स नहीं आए जि सारे गुण इस प्लांट में हैं इसके ओईल में हैं यह आज का नया कॉंसेप्ट नहीं है यह हजारों साल से आयरवेड में इसका दवाई के रूप में प्रियोग होता है आज कल भी इसका वही प्रियोग चल रहा है हां कुछ दिन कुछ लोग इसको भूल गए थे लेकिन दुबारा से यह फिर से इसके फाइदे जानने के बाद लोगों ने इसको यूज करना शुरू किया है इसकी वैसे तो यह जंगल में इधर उदर उगा हुआ भी मिल जाएगा लेकिन इसकी कमर्शल प्रोड़क्शन होता है जो फार्मेर्सिटिकल कंपनीज है वो इसका कमर इसके बारे में बात करूंगी उससे पहले मैं यह बताओं फिर जम खुबसूरती की बात आती है तो यह तीन चीजे में होती है खुबसूरत चेहरा घने काले बाल और एक सुडोल शरीर जो के शेप में है जो बहुत मोटा नहीं है जो भीस नहीं है ऐसा एक बॉड़ी हम कि लिए बहुत सारी treatment चले हुए है किसी doctor के पास चले जाओ वो अलग treatment बता देगा किसी वैद के पास जाओ वो अलग बता देगा और even skin के लिए तो नजाने कितने treatment है laser treatment करवा लो hydra facial करवा लो यह करवा लो और वो सारे जब उसके उपर chemical products use होते हैं चाहे आपका hair spa हुआ कुछ time के बाद में नुकसान पहुचा सकते हैं और एक बाद treatment लेने के बाद ऐसा नहीं कि वो treatment आपका permanent हो गया वो treatment फिर आपको कुछ रोज के बाद फिर उसकी जोड़ पड़ेगी और otherwise आप उस shape में नहीं रहेंगे जिसमें आप रहना चाहते हैं लेकिन इस paint के से मिलने लाला जो oil है यह आपको बड़ी आसानी से chemist की shop में मिल जाएगा यह आपको बड़ी आसानी से general stores पर मिल जाएगा इसके इतने सारे फायदे हैं कि अगर इसको यूज किया जाए तो आपके सारे beauty के जो beauty related जो queries हैं जो problems हैं वो सारी इससे solve हो सकती हैं यह एक ऐसा natural ingredient है जो आ 99% problems को यह तूर कर सकता है कैसे कर सकता है वो इसके use पर डिपेंड करता है कि आप उसको use कैसे करें हरे क्योंकि हर एक चीज का एक तरीका होता है उसको use करने का अगर आप proper तरीके से use करेंगे तो definitely बहुत जादा फायदा देगी हाँ अगर तरीका सही नहीं हुआ तो शायद तो आज उनी के बारे में बात करेंगी सबसे पहले बात करते हैं इसके health benefits की इसका सबसे बड़ा benefit यह है कि यह bowel movements को clear करता है मतलब आपको constipation का शिकायत नहीं होगा क्योंकि यह वहां के muscles को इसकी जो laxative properties है वहां के muscles को moment देती हैं जिससे वो waste material को push करें और आपका पेट साफ हो इसके साथ साथ castor oil बहुत सारे lotions में make up में cleaners में use होता है आप इसको घर पे कैसे use कर सकते हैं उसके लिए मैं अगला वीडियो गनाऊंगी castor oil और भी बहुत सारी problems से छुटकारा दिलवा सकता है इसके anti-inflammatory जो property है वो जखम को जल्दी भरने में मदद करती है अगर किसी को cut वगरा लग जाए अगर वहां पर सूजन है या कोई foda है जो बहुत परिशान कर रहा है वहां पर अगर यह तेल लगाया जाए तो skin को soothe क करके बहुत आराम देता है acne pimples के लिए तो बहुत ही अच्छा है मैं जैसा कि मैंने बताया next video में वह सब में बताऊंगे आप कैसे उसको यूज करें इसकी जो moisturizing property है वो बालों के लिए भी बहुत अच्छी है बालों को hydrate रखती है बालों के लिए मैं एक और अलग से video तरीके से इसको कैसे यूज करना है बालों के लिए skin के लिए constipation के लिए joint pain के लिए वो सारे मैं अलग-अलग बताऊंगे ये pain relief में बहुत मदद करता है का अगर खास करके अगर किसी को arthritis का problem है तो इसकी massage अगर की जाए तो pain से छुटकारा मिलता है stiffness से छुटकारा मिलता है और skin की elasticity बनी रहती है चाहिए वो knee pain हो joint pain हो कोई भी pain हो directly भी इसको use कर सकते है और इसमें कुछ ingredient मिला के भी use कर सकते है उसके लिए भी मैं अलग से video बनाऊंगे इस oil में vitamin E बहुत बड़ी मात्रा में मिलता है इसमें omega 3 omega 6 omega 9 fatty acids मिलती है जो हमारे लिए बहुत फाइदे मंद है और ये beauty accelerator की तरह काम करता है मतलब beauty को enhance करने का काम करता है उसे बढ़ाने का काम करता है अगर किसी को aging का problem है मतलब कि aging sign बहुत जल्दी दिखने लगे अभी उमर नहीं हुए एक 60-70-80 के बाद तो aging sign दिखे तो normal सी चीज है बलकि उसमें grace आता है मेरी मेरी skin पर aging sign दिखते है तो मुझे लगता है ये graceful ह कि मैं 70 साल के बाद मुझे ये sign दिखाए दिये लेकर अगर किसी को बहुत जल्दी आ जाए तो ये फिर अच्छे नहीं लगते हैं cosmetic point of view से ठीक नहीं लगते हैं तो अगर castor oil का सही तरीके से यूज किया जाए तो आप wrinkles से भी बच सकते हैं aging sign से भी बच सकते हैं और बहुत लंबे समय तक अपनी skin को young रख सकते हैं बालों के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि ये जो oil है ये skin के अंदर scalp के अंदर बहुत deep तक penetrate होता है और बिल्कुल root तक जाके root से बालों की health को अच्छा करता है और जब कोई चीज root से अच्छी होती है तो उसकी overgrowth जोगी जो बाहर उसकी growth दिखेगी वो भी बहुत ज्यादा अच्छी होगी अगर किसी को बार बार acne pimple का problem होता है या uneven skin tone हो जाता है या चाहियां पढ़ जाती है तो उसमें भी अगर इसको अपने face pack में मिला के लगाया जाए तो उन परिशानियों से भी चुटकारा मिल सकता है एकने के दाग अगर है scars अगर हो जाए तो यह अगर आप टच करके लगाते हैं तो कुछी दिनों में skill को वहां से soft करेगा और उस scar को उस निशान को या जो गड़ी पढ़ गए उनको श्रिंग करने में बहुत मदद करता है heal the body holistically यह एक book है जिसमें लिखा हुआ है कि caster oil में मिलने वाले concentrated unsaturated जो fat होते हैं उन में इतनी power है कि वो आपकी हर समस्या को दूर कर सकते हैं हर समस्या यानि कि hair से related skin से related और आपके weight से related तो आपकी body में और हां यह अगर इसकी massage की जाए कुछ एक ingredient इसके साथ मिलाके तो joint pain के लिए भी बहुत अच्छा है किसी को जोडों में दर्थ है घुटनों में दर्थ है हाथ के उंगलियों में दर्थ है हाथ हिलाने में problem हो रही है तो वहां पर अगर इसका इस ऑईल से हलका करब करके massage की जाए तो यह बहुत फायदा करता है तो summary यह हुई कि caster oil हमारे इसे सिर पर लगाए यह बहुत फायदा करेगा इसे अपने joints पर लगाए तो pain relief करने में बहुत फायदा करेगा अगर आप कोई एक multi-purpose oil ढूंगते हैं तो caster oil से अच्छा कोई oil नहीं है यह eatable oil है इसको खाया जा सकता है और इसकी मदद से खुद को healthy रखा जा सकता है तो I hope I am able to explain the benefits of caster oil और caster oil हमें क्यों use करना चाहिए कैसे use करना चाहिए यह मैं आपको बता पाई हूँ आपको समझा पाई हूँ और I hope कि यह बहुत लोगों को मदद भी करेगा इसको अपना के देखिए जिसको जहां problem है वहां इसको use करके देखें अपनी problems को दूर करें मेरे सा चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू